हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज हम लोग जो हमने एक numerical टेस्ट में दिया था उसके लिए सॉल्व करते हैं। और देखिए कितना अच्छा numerical है और कितनी आसानी से ये सॉल्व होता है। कठिन से कठिन जो क्वेश्चंस हैं वो किस तरह से इजी बनाए जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले यही क्वेश्चन था जो कि लेस देन लिखा हुआ है, इससे हमको क्या बनाना है, क्लास बनाना होता है। देखो जब लेस लिखा हुआ हो तो लेस का मतलब होता है कम, यानी 10 से कम, 20 से कम, 30 से कम, 40 से कम, 50 से कम, इन सब में अंतर कितने कितने का है, 10-10 का अंतर है। तो इसलिए यहां पर पहले बनाएंगे 10 से कम 10 करेंगे तो कितना जीरो बचेगा, तो 0 से 10 हो जाएगा, 10 से 20 हो जाएगा, 20 से 30 हो जाएगा, 30 से 40 हो जाएगा, 40 से 50 हो जाएगा, 50 से 60 हो जाएगा, 60 से कितना 70 हो जाएगा। 70 से कम तक है, इसका मतलब है कि यहीं तक जाएगा। ओके, अब इसके बाद में सामने लिखा हुआ है नंबर ऑफ वर्कर्स, ये हमारी फ्रीक्वेंसी यहां से निकल करके आ जाएगी। और जब फ्रीक्वेंसी आ जाएगी उसी फ्रीक्वेंसी से हमको आगे numerical को सॉल्व करना है। ओके, तो देखो भाई किस तरह से numerical निकाल, फ्रीक्वेंसी निकालते हैं। तो फ्रीक्वेंसी के लिए सबसे पहले नंबर पे कितने लिखे हुए हैं, 5 लिखे हुए हैं। अब 15 में से 5 जाएंगे तो कितना बचेगा, 10 बचेगा। 25 में से अगर 15 जाएगा तब भी हमारा कितना बचेगा, 10 बचेगा। 50 में से अगर 25 जाएगा तो कितना, 25 बचेगा। 80 में से अगर 50 जाएगा तो कितना, 30 बचेगा। 98 में से अगर 80 जाएगा तो कितना, 18 बचेगा। 100 में से अगर 98 जाएगा तो कितना, 2 बचेगा। बस इसका टोटल करके देख लेना। अगर ये जो टोटल है, ठीक है, अगर ये टोटल 100 आया है इसका मतलब है कि ये सही है, क्योंकि इसका जो लास्ट वाला होता है वही तो सब टोटल होता है। तो जब लेस देन लिखा हो, मार्क्स मोर देन लिखा हो, लेस देन हो, मार्क्स अंडर हो, मार्क्स एबव हो, तो उन सब के साथ में जो बारंबारता दी हुई होती है वो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है, यानी संचयी बारंबारता होती है। इसका आप लोग विशेष ध्यान रखेंगे। ओके, तो आइए अब इसको जोड़ करके देखते हैं। देखो 10 और 5 15 और 10 25 और 25 50 30 80 18 98 और 2 कितना हो रहा है, 100 हो रहा है। तो देखो एन बराबर तो हमें पता चल गया कि हमारा कितना है, 100 है। एफ से हमको तुरंत क्या बनाना होता है, सी एफ भी बनाना होता है, ठीक है। लेकिन चलिए सी एफ को ही हम पहले बना लेते हैं। तो सी एफ बना लीजिएगा और इसी क्वेश्चन से तीनों चीजें निकालनी है, माध्य, माध्यिका, बहुलक, ठीक है। सी एफ बना लीजिए, 5 के कितने होंगे, 5, और 10 कितना होगा, 15, और 10 25, और 25 50 30 80 और 18 98 और 2 कितना होता है, 100। इस तरह से हमारा ये भी बन करके तैयार हो गया, ठीक है। अब हमको इससे क्या सॉल्व करना है, बस उसी बेस पे हमको आगे बढ़ना है। हमारे लिए इसे तीन चीज़ें ज्ञात करनी है। क्या क्या? माध्य ज्ञात करना है, मध्यिका ज्ञात करनी है, बहुलक ज्ञात करना है। तो समांतर माध्य के लिए और मध्यिका के लिए और बहुलक के लिए यही एक सीरीज है जो पर्याप्त है। और इस तरह का अगर क्वेश्चन अधिकांश यूनिवर्सिटी पंद्रह नंबर में रख देती हैं, यानी पाँच पाँच नंबर में तीनों आइटम रख देती हैं। तो आइए यहाँ पर इसको ख़त्म कर देते हैं, वाइप कर देते हैं इसके लिए, क्योंकि इधर अब क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अब हमको करना होगा समांतर माध्य के लिए क्या निकालना है, x निकालना है। ठीक है, x निकालेंगे, x से dx करेंगे और dx से क्या कर देंगे, f dx करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं कि x कैसे निकलेगा, फिर dx कैसे बनेगा और फिर f dx कैसे बनेगा। ठीक है, तो बाद में इधर से भी जो लाइनें हैं इस तरह से ड्रॉ कर देंगे और एग्जाम में प्रॉपर रूप से इस तरह से एक ढांचा खींच लेंगे इसके लिए। ठीक है, और यहाँ पर चलिए x निकालने के लिए दोनों को जोड़ के आधा करना होता है। 10 में जीरो जोड़ेंगे तो 10 ही रहेगा, आधा करेंगे तो कितना होगा, 5 होगा, 15 होगा, 25 होगा, 35 होगा, 45 होगा, 55 होगा, 65 होगा। इसी तरह से करना है। दोनों को जोड़ करके आधा करेंगे तो हमारा x निकल आता है। एक को आधा कर लो, सब में 10 का अंतर है, करते चले जाओ, बनकर तैयार हो जाएगा। फिर देखिए dx करने के लिए किसी एक को आधार लेना होता है, तो हम 35 को आधार ले ले रहे हैं। A बराबर आधार बराबर हमने कितना मान लिया, 35 मान लिया। ठीक है, तो 35 के आगे 0 लिख दो, यहाँ पर 10 20 30 चिन्ह किसके, माइनस के, यहाँ 10, यहाँ 20, यहाँ 30 चिन्ह किसके, प्लस के। हमारी इस ट्रिक से करोगे तो टाइम भी बर्बाद नहीं होगा और कहीं गलत भी नहीं होगा। ठीक है, F कहाँ पर है, देखो ये है, और dx ये है, दोनों की गुणा क्या होगी, f dx होगी। गलती ना हो जाए, f की और dx की गुणा करनी है तो तीन पंजे कितने होते हैं, 15 होते हैं, यानी 150 हो जाएगा माइनस का। 20 धाम 200 होते हैं, चिन्ह माइनस का आएगा। 10 10 कितने 100 होते हैं, चिन्ह माइनस का आएगा। 25 जीरो का कितना जीरो होता है। 30 10 की गुणा करेंगे तो 300 प्लस के हो जाएंगे। 18 दूनी 36, 360 प्लस के हो जाएंगे। 30 दूनी कितना होता है, 60, ये वाला हो जाएगा। बाद में क्या करते हैं, इसका टोटल कर लेते हैं, जो कि कहलाता है सिग्मा एफ डी एक्स। देखो माइनस के अलग जोड़ना है और प्लस के अलग जोड़ना है। ठीक है, तो जोड़िए। देखिए ये जब जोड़ रहे हैं तो देखिए कितना हो रहा है, 1 2 3 और 1 4, 450 हो रहा है माइनस का। प्लस का देखेंगे कितना हो रहा है, 3 3 6, 600 यही हो गए, और 60 60 120, 720 हो गए ये। ठीक है, 720 किसके, प्लस के। भाई जीरो का जीरो, छः छः बारह के दो, तीन तीन छः एक सात, सात सौ बीस हो रहा है। 720 में से 450 को घटा दीजिए, प्लस की संख्या ज़्यादा आएगी। देखिए जीरो में से जीरो गया, बारह में से पाँच गया तो कितना सात जाएगा, यहाँ बचेगा छः रह गया, छः में से चार गया तो यहाँ दो, दो सौ सत्तर। अब इसको हटा दीजिए क्योंकि ये रफ था, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, ठीक। क्वेश्चन को जब सॉल्व करेंगे तो x के ऊपर ये चिन्ह लगा देते हैं, ये समांतर माध्य बन जाता है। और समांतर माध्य बराबर फॉर्मूला जो होता है हमारा, समांतर माध्य बराबर होता है a plus minus sigma F D X के अपॉन में एन। अब देखो ए, ए का मतलब होता है एज्यूम्ड, जो हमने यहाँ पर माना, ये देखो हमने 35 माना था तो यहाँ लिखेंगे 35, ठीक। चिन्ह किसका लगेगा, प्लस का। यहाँ प्लस माइनस दोनों के चिन्ह इसलिए लगे हुए होते हैं, ये संख्या माइनस की होगी तो माइनस का काम करेगा, प्लस की होगी तो प्लस का काम करेगा। तो इस तरह से ये है प्लस का लगेगा। सिग्मा एफ डी एक्स जो है 270 है, एन फ्रीक्वेंसी का टोटल एन कहलाता है, जो कि हमारा कितना है 100 है यार, ठीक है। तो बराबर में आ, क्या करेंगे हम लोग, जब 100 से इसे डिवाइड करेंगे दो के बाद में पॉइंट आ जाएगा, 35 प्लस करेंगे 2.70, यानी 35 में दो जोड़ेंगे, 35 और दो कितने होते हैं, सैंतीस पॉइंट सात होते हैं। यही हमारा निकल करके आ गया कौन सा माध्य, समांतर माध्य निकल करके आ गया, ठीक है। इस तरह से निकलेगा क्या, समांतर माध्य। अब हमको मध्यिका निकालनी है। मीडियन बराबर होता है L one plus I upon F M minus C, जहां ये स्मॉल एम बराबर होता है एन बटे टूथ आइटम, ठीक, नहीं दिख रहा होगा लेकिन समझ जाओगे, एन बटे दो, यानी एन हमारा कितना है हंड्रेड बटे दो, दो से काटेंगे तो फिफ्टी आएगा, ठीक है। फिफ्टी को देखेंगे सी एफ में। अब यहाँ से इससे कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है, हमको ये चीज़ें तो सिर्फ माध्य को निकालने के लिए थी, तो अब सी एफ में सिर्फ देखिएगा, और इसको चाहो तो अब हटा भी सकते हो, कॉपी में दूसरी जगह पे भी फिर से आ, ये क्लास लिख करके और उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। इतना समझ लीजिए कि हमारी मीडियन निकल रही, ठीक है। अब देखिए किस तरह से निकालेंगे, हमारा कितना पचास आया, पचास किस में लाइज करेगा, इस वाली लाइन में लाइज करेगा, ठीक है। जब इसमें लाइज करेगा तो देखिए एल वन इधर वाला होता है जो कि हमारा कितना है थर्टी दिया हुआ है, प्लस का चिन्ह लगाइए। आई का मतलब होता है इंटरवल, दोनों के बीच में जो गैप है वो कितने का है, दस का है। अपॉन में एफ है फ्रीक्वेंसी, देखिए हमारी कितनी है ट्वेंटी फाइव है यहाँ पर, ये आ जाइए इधर से, और ये वाला कितना है यहाँ पर दिया हुआ फिफ्टी है, माइनस सी, सी का मतलब होता है सी एफ वाले में से ऊपर की जो वैल्यू है वो घटाते हैं, तो वो हमारी कितनी है ट्वेंटी फाइव ही है यहाँ पर, ठीक है ट्वेंटी फाइव। और इसीलिए ये क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट था, एग्जाम में आया हुआ है ये क्वेश्चन और मैंने यही रख दिया था यहाँ पर, ठीक है, टेस्ट में। अब आपको क्या करना होगा देखिएगा, यहाँ पर आप करेंगे थर्टी प्लस ये वाले दस, ब्रैकेट टूटेगी, चिन्ह मल्टीप्लाई का आ जाएगा, पचास में से पच्चीस जाएगा तो पच्चीस बचेगा और अपान में भी पच्चीस बचेगा, पच्चीस से काटेंगे तो एकम पच्चीस बराबर तीस प्लस दस एकम कितना होता है दस, आंसर आया कितना चालीस। तो ये हमारी क्या निकल करके आ गई, मीडियन निकल करके आ गई। इस तरह से हमारी मीडियन निकलती है, ठीक है। दो चीजें निकल आई, मीन मीडियन। अब हम निकालेंगे क्या, मोड, ठीक है।
बहुलक जिसे कहते हैं, बहुत इजी तरीके से हमने पढ़ाया है। जो लोग शुरू से हमारे चैनल पे आए हुए हैं, मैं ये तो कहता ही नहीं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो यार, अच्छा लगेगा तुम्हारे लिए, तो और मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आएगा तो ये चीज़ें खुद ही करोगे, ठीक है। बस सीख लो, ठीक है। हमें सब्सक्राइब करना ना करना बात की चीज़ है, मेन चीज़ आपको आ जाए ये सब चीज़ें। तो बहुलक का जो फार्मूला होता है L one plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two और इंटू आई, ये फार्मूला हम लगवाते हैं, ठीक है। और इस फार्मूले के लिए हमने एक शॉर्ट ट्रिक, जिन लोगों ने पेड क्लास ज्वाइन किया है वो लोग सारी चीज़ें ये अब तो सीख ही चुके हैं, ठीक है। जिनका बाद में एडमिशन हुआ है वो धीरे धीरे सीखते हुए चले जा रहे हैं, ठीक है। तो इनमें क्या होता है, मैं भी कैलकुलेटर कभी यूज़ नहीं करता, ठीक है। माइंड से ही पूरी यार कैलकुलेशन तुम लोगों को कराता हूँ, जिससे कि तुमको ये ना लगे कि अरे ये कैलकुलेटर से तो कोई सॉल्व कर सकता है, ठीक है। तो आइए समझाते हैं आपके लिए किस तरह से होगा। इसके लिए मैंने बताया है कि जब भी बहुलक निकालेंगे तो फ्रीक्वेंसी में तीन बड़ी संख्याएं क्रम से देखेंगे। देखो फ्रीक्वेंसी में तीन बड़ी संख्याएं क्रम से ये वाली रही, कोशिश करेंगे कि बड़ी संख्या कहाँ रहे, बीच में। तो देखिए इस बार बड़ी संख्या हमारी कहाँ है, बीच में है। उन्हें क्रम से दे देंगे F zero, F one, F two, ठीक। उनको क्रम से दे देंगे एफ जीरो, एफ वन और एफ टू। सी एफ की इसमें कोई ज़रूरत नहीं होती है, चाहो तो इसको हटा सकते हो। हैं, तीन बड़ी फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत होती है, आपके सामने लिखी है, बहुत ध्यान से समझ लो मैं कैसे करके इसको सॉल्व कराता हूँ। कॉलेज में तो ग्रुप बनाएंगे, इन दो के जोड़े, फिर दो के जोड़े, फिर एक को छोड़ दो ऊपर से, फिर तीन के जोड़े, फिर नीचे से एक छोड़ दो, फिर उनके जोड़े। तो वो बकवास नहीं करनी है, बहुत शॉर्ट एकदम सरल तरीका। तीन बड़ी क्रम से संख्याएं ले लो, ठीक। पहले वाले के लिए एफ जीरो, दूसरे वाले के लिए एफ वन, तीसरे वाले के लिए एफ टू, और जीरो वन टू ये क्रम दे दो, रख दो यार। इसमें बीच वाला जो संख्या होती है उसका जो ग्रुप लिया जाता है, ठीक है। और एल वन जो लेंगे चालीस और पचास में, देखो मैंने किस तरह से किया है क्वेश्चन। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, समझ लो। ये चालीस पचास में एल वन की जगह पे हम फोर्टी रख देंगे, प्लस का चिन्ह लगाओ। एफ जी वन कितना लिखा है हमारा, थर्टी है, माइनस का चिन्ह, एफ जीरो हमारा ट्वेंटी फाइव है, ऊपर देख लो ट्वेंटी फाइव कर दो। अब यही वाले दो गुणे तीस माइनस ये पच्चीस minus F two, F two की वैल्यू कितनी है, अट्ठारह है, और इंटू आई में कितना है, दस है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, यही वाले चालीस लेना है, प्लस का चिन्ह, तीस में से अगर पच्चीस जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा। गुणा में इधर कितना लगा है, दस लगा हुआ है। तीस दूना कितना होता है, रब पे लिख लो साठ। साठ में से अगर हम पच्चीस को घटाएंगे तो यहाँ पाँच बचा और यहाँ तीन बचा, ठीक। पाँच में से दो गया त्रिक, और बाद में कितना है, अट्ठारह है, अट्ठारह घटाएंगे, पंद्रह में से आठ गया सात, और यहाँ पर आ, दो में से एक गया तो एक, तो सत्रह बच रहा है यहाँ पर है, ठीक है। बराबर चालीस प्लस दस पंजा होता है पचास, अपॉन में सत्रह, सत्रह त्रिका इक्यावन होता है, तो थ्री पूरा तो जा नहीं रहा है, ठीक। अगर टाइम आपके पास में कम हो तो सीधे सत्रह तिया इक्यावन होता है, तीन नहीं जा रहा है तो दो दशमलव nine eight nine seven nine six ऐसे कर दोगे तब भी बहुत जल्दी में सही हो जाएगा। लेकिन पूरा पूरा अगर टाइम मिल जाए तो सत्रह का पहाड़ा पचास में पढ़ना, सत्रह दूनी होते हैं कितने, चौंतीस, यहाँ बचा कितना छः, और यहाँ चार में से तीन गया तो एक, यहाँ पर सत्रह पॉइंट लगा करके सत्रह नेमा एक सौ तिरपन होता है, यहाँ कितना बचा सात बचा, और यहाँ पर आ, कुछ नहीं बचा, पॉइंट लगा हुआ है जीरो लगा देंगे। सत्रह चौका कितना होता है अड़सठ होता है, दो बचा, पॉइंट लगाओगे बीस हो जाएगा, यानी दो दशमलव नाइन फोर, इससे इसे काट रहे हैं टू पॉइंट नाइन फोर आ रहा है, तो चालीस ये और दो ये कितने होते हैं बयालीस पॉइंट नाइन फोर। ये हमारा क्या निकल करके आया है, मोड निकल करके आया। तो जिन बच्चों ने टेस्ट दिया था, कुछ बच्चों ने बिल्कुल सही किया था, ठीक है, तो त्रुटियां हो जाती हैं, कुछ बच्चों की कैलकुलेशन में हो जाती हैं, हम लोग इंसान हैं, कोई आ, ऐसा नहीं है कि गलती ना हो हम लोगों से, ठीक है। तो ये कैसा लगा ज़रूर लिखिएगा, और आ, आगे की जो सीरीज है बहुत अच्छी स्टार्ट हो रही है, और मेजर ऑफ डिस्पर्सन के तुरंत बाद हम कोरिलेशन पढ़ाएंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।